नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Indian recipes with Seema में आपका स्वागत है। मैं आपको डिलीशियस उत्तपम बनाने की फुल रेसिपी बताने जा रही हूँ। मेरे वीडियो को आप पूरा देखें और मेरे बताए हुए तरीके से घर में जरूर ट्राई करें। उसके बाद मुझे कमेंट करें कि ये वाकई में डिलीशियस बना या नहीं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तीन से चार उत्तपम बनाने के लिए चाहिए दो कप सूजी यानी रवा, दो बारीक कटे टमाटर, एक कप फ्रेश दही, आधा कप पत्ता गोभी बारीक कटा, वन फोर्थ कप बारीक कटी शिमला मिर्च, हरी मिर्च स्वादानुसार, अदरक का छोटा टुकड़ा, दो मीडियम साइज़ प्याज बारीक कटे हुए, दो टेबल स्पून राई या सरसों, वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून सौंफ, हाफ़ टी स्पून जीरा, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च powder, one fourth teaspoon baking soda, हरी धनिया बारीक कटी हुई, आठ से दस टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल, नमक स्वादानुसार, आवश्यकता अनुसार पानी। मिक्सिंग बाउल में दो कप सूजी लें, one fourth teaspoon baking soda या इसकी जगह आप इनो का यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ इंस्टेंट उत्तपम बना रहे हैं, इसलिए सोडा का यूज़ कर रहे हैं, बिना सोडा के भी उत्तपम बन सकता है। एक कप फ्रेश दही लिया है, यहाँ दो कप सूजी ले रहे हैं तो एक कप फ्रेश दही का यूज़ कर रहे हैं। इसमें हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। दही जब अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएँ। एकदम से ज़्यादा पानी न डालें, नहीं तो ये बैटर पतला हो जाएगा। इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालें और इसे मिक्स करें। इसे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए रख दें ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। यहाँ स्पेशल तरीके से उत्तपम बनाना बता रही हूँ। फ्राई पैन को गरम करें, इसमें ऑयल डालें। टू टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल लें आप। देखिए इतना ज़्यादा ऑयल लेने की ज़रूरत नहीं है। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखें। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें हाफ टी स्पून राई डालें। राई को अच्छे से चटक जाने दें। इसमें वन टीस्पून सौंफ, हाफ टी स्पून जीरा ऐड करें। हरी मिर्च बारीक काट कर डालें स्वादानुसार। अदरक को भी कद्दूकस करके ऐड करें। वन फोर्थ कप शिमला मिर्च काट कर डालें। पत्ता गोभी को ऐड कर दें। यहाँ पर आप अपने मनपसंद सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, जैसे गाजर, बीन्स यदि आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। इस तरीके से हल्का सा भूनकर हम उत्तपम में मिक्स करते हैं तो उत्तपम का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। एक प्याज को बारीक काटकर इसमें मिक्स कर दिया है। इसे लगभग एक से दो मिनट हल्का सा पकने दें। नमक हाफ़ टी स्पून इसमें ऐड करें। नमक थोड़ा सा कम ही डालें, क्योंकि बैटर में भी नमक ऐड किया है। इसमें थोड़ी सी वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड किया है। हल्दी पाउडर डालने से इसमें अच्छा कलर आ जाता है उत्पम में। एक टमाटर ऐड कर दिया है काट कर आधे टमाटर को बचा लिया है। इतने को ये बनकर तैयार है। गैस ऑफ़ करें और इसे ठंडा होने के लिए रख दें। ये मसाला ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद ही इसे इस बैटर में डालें। ये बैटर भी अच्छे से फूल कर रेडी हो गया है। 15 से 20 मिनट में सूजी अच्छे से फूल चुकी है। अब इसे मिक्स कर लें। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। ये पेस्ट गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें पानी ऐड करें। ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। इसका घोल डोसे की तरह होना चाहिए। ये देखिए, ये पेस्ट स्मूथली चम्मच से नीचे नहीं आ रहा है, यानी कि ये थोड़ा सा गाढ़ा है, इसमें थोड़ा सा पानी और डालना होगा। यदि ये गाढ़ा होगा तो अच्छा नहीं बनेगा। अब मैं आपको उत्पम बनाना बता रही हूँ। उत्पम बनाने के लिए तवे में वन टीस्पून रिफाइंड ऑयल लिया। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो गया, इसमें हाफ़ टी स्पून मस्टर्ड सीड्स डाला। रिफाइंड ऑयल को तवे में चारों तरफ़ अच्छे से फैला लें। एक चम्मच बैटर लें और इसे इस तरीके से गोल गोल अच्छा सा शेप दे दें आप। ये स्मूथली बैटर फैल जाता है तवे में। अब आप इस बैटर के ऊपर टमाटर बारीक काट कर डाल दें और प्याज खाते हो तो आप इसमें ऊपर प्याज डाल सकते हैं इस तरीके से। ऐसे में ये दिखता भी बहुत अच्छा है और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा ही। हरी धनिया बारीक काट कर इसमें ऐड कर दें। गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रहेगा। इसे स्लो फ्लेम में ही पकाएँ, तेज में ना पकाएँ। लाल मिर्च पाउडर स्वाद अनुसार ऐड कर दें इसमें। ये देखिए कितना डिलीशियस दिख रहा है। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें आप, इस बैटर के ऊपर यदि आप वेजिटेबल्स डाल रहे हैं, टमाटर, प्याज तो इसे तुरंत डालना है। ये देखिए, और इसे इस तरीके से दबा दें तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा, प्याज, टमाटर निकलेगा नहीं। ये पीछे से रेड भी हो गया हल्का। इसे एक से दो मिनट तक अच्छे से पकाएँ।
इसे आप 10 से 15 सेकंड ढककर भी पका सकते हैं इस तरीके से। 10 से 15 सेकंड बाद इसे खोलकर देखें, ये अच्छे से पक गया है। अब आप इसे पलट दें। गैस का फ्लेम मीडियम पे रखें, तेज में नहीं सेकना है, ध्यान रखें आप। ये देखिए, अलग समझ में आ रहा होगा आपको कि अच्छे से सिक गया है। 10 से 15 सेकंड आप अच्छे से पक जाने दें उस तरफ भी। ये देखिए, अच्छे से पक गया है। ये स्पेशल उत्तपम बनकर तैयार है फ्रेंड्स। अब आप इसे खाइए। ओके फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करिए।